Hello everyone, welcome to my channel. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी बुक्स जो कि आपकी HPSSC के एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी और आपको आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई करवाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। सी, ये वाली जो मैं बुक्स आपको बता रही हूँ ये सिर्फ आपके जनरल एग्ज़ाम्स के लिए हैं, जो जिसमें आपका सिलेबस जनरल नॉलेज रहता है, सिर्फ उसके लिए है, उन्हीं पे बेस्ड है। जैसे आपके क्लर्क का एग्ज़ाम हो गया, ट्रैफिक इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम हो गया, जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक नहीं है उन, आ, उन एग्ज़ाम्स के लिए ये बुक्स मैं रिकमेंड कर रही हूँ। एंड आपको पता है फिफ्टी मार्क्स के तो जो आपके हर एग्ज़ाम में आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक एग्ज़ाम में भी फिफ्टी मार्क्स का आपका जनरल नॉलेज तो आता ही आता है, तो उसमें भी ये आपको हेल्प करने वाला है, ये बुक्स आपको हेल्प करने वाली है। एंड आपको पता है HPSSC के एग्ज़ाम्स अभी भी कल परसों ही रिसेंटली आपकी क्या आई है, नोटिफिकेशंस आई है, जिसमें फिर से आपकी वैकेंसीज आई हैं थ्री सेवेंटी नाइन प्लस आपकी वैकेंसीज आई है उसमें भी। सो आपको, आप फॉर्म भरोगे तो आपको उसके लिए प्रिपेयर भी करना होगा। तो आपके लिए ये बुक्स बहुत लोगों ने बोला था कि मैम प्लीज़ बुक्स की रिकमेंडेशन दीजिए, तो फिर मेरे हिसाब से जो मुझे जितना एक्सपीरियंस है या मैंने जितना ऑब्ज़र्व किया है, मुझे ये बुक्स बेटर लगती है। सो मैंने आपके साथ ये वीडियो शेयर करनी चाहिए। सो बात करते हैं इन बुक्स की। सो, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए सो that आपको ऐसी वीडियोस टाइम टू टाइम मिलती रहे एंड इनका अपडेट भी आपको मिलता रहे। सो, बात करते हैं हिमाचल जीके से स्टार्ट करते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है हमारे HPSSC के एग्ज़ाम्स में। अगर आपका वन सेवेंटी जो जनरल एग्ज़ाम होता है आपका, जिसमें जनरल नॉलेज का एग्ज़ाम होता है आपका, उसमें वन सेवेंटी में से आपके around about twenty to thirty questions GK के रहते हैं, हिमाचल जीके के रहते हैं। तो आपको उनके लिए कौन सी बुक्स फॉलो करनी है? सी, सबसे मेन हिमाचल दर्पण जो है, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बुक रहती है आपकी किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए, आप हिमाचल दर्पण को फॉलो कर सकते हो, प्लस आप वंडरलैंड को फॉलो कर सकते हो। साथ में आप कौन सी बुक फॉलो कर सकते हो, साथ में आप जोगता एकेडमी की जो हिमाचल जीके की बुक है, ये वाली बुक भी मुझे बहुत अच्छी लगी है। इसमें भी आपको अच्छे से नोट्स बना के दिए गए हैं एंड टॉपिक वाइज जो है कवर किया गया है आपका सिलेबस। मुझे अच्छी लगती है ये बुक भी। तो आप इन तीनों बुक को देख सकते हैं। बाकी आपको आपकी कोई हो सकता है आपकी कुछ और प्रेफरेंसेस रहती हो, बट ओवरऑल आपकी आकाश की ये हिमाचल दर्पण, देन आपकी जोगता एकेडमी की आपकी ये हिमाचल प्रदेश जीके एंड आपकी जो वंडरलैंड है, ये तीनों बुक्स सफिशेंट है अगर आप इन तीनों बुक्स के साथ। सी आ, कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो यहाँ पर मिसिंग है, ठीक है। मिसिंग इन द सेंस कुछ चीज़ें शॉर्ट में दी होती है किसी बुक में, किसी बुक में बहुत अच्छे से दी गई होती है। सो, आपको इन तीनों बुक्स को अगर आप मर्ज करके पढ़ेंगे, अच्छे से नोट्स बना के पढ़ेंगे तो दैट इज़ सेल्फ सफिशेंट कि आप अच्छे से अपना हिमाचल जीके क्लियर कर सकते हैं। साथ में आपको क्या करना है, आपने हिमाचल जीके पढ़ लिया है, ठीक है, आप कोई भी टॉपिक पढ़ते हैं या आप पढ़ रहे हैं, ये बुक्स पढ़ रहे हैं, साथ में आपको क्या करना है, एमसीक्यू क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है। इसके लिए अगर कोई बुक, स्पेशल बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। आए दिन आपको पता है कि Himachal Pradesh staff selection commission के एग्ज़ाम्स होते रहते हैं एंड जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं सब उसको डिस्कस करते हैं। आपका जो क्वेश्चन पेपर है आपको सिर्फ वो क्वेश्चन पेपर देखना है एंड उसको क्या करना है, उसमें जो हिमाचल जीके के क्वेश्चन है आपको उसको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। सिर्फ पढ़ना ही इम्पॉर्टेंट नहीं है, प्रैक्टिस करना भी इम्पॉर्टेंट है। तो प्रैक्टिस के लिए कोई बुक लेने की ज़रूरत नहीं है आपको। आप वो कैसे प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप वो जो आपके ये एग्ज़ाम्स आते हैं, जो एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें जो आपका हिमाचल जीके होता है, आपका जीके पार्ट जो होता है, आप उसको पढ़ सकते हैं। उसमें क्वेश्चंस आप देख सकते हैं, आपको कितने से क्वेश्चंस आते हैं, आपने कौन सा टॉपिक क्लियर कर दिया है एंड उस टॉपिक से क्या क्वेश्चन बना था एंड किस वे में पूछा गया था, आप ये सारी चीज़ें भी ऑब्जर्व कर सकते हैं एंड आप अपना प्रैक्टिस अच्छे से कर सकते हैं। सो, ये रही थी बात आपकी हिमाचल जीके की। अब बात करते हैं नेक्स्ट आपकी जनरल नॉलेज की। सो, अब बात करते हैं जनरल नॉलेज की। जनरल नॉलेज में आपका क्या आ जाता है, हिस्ट्री आ जाता है, आपका ज्योग्राफी आ जाता है, पॉलिटी आ जाता है, देन योर इको आ जाता है, फिर आपका जनरल साइंस आ जाता है, फिर आपका इसमें कंप्यूटर रिलेटेड क्वेश्चंस आ, आ, मतलब नॉलेज आ जाती है, यही सब कुछ आ जाता है आपकी, मतलब एक जो आपकी जनरल नॉलेज की बुक होती है। तो इसके लिए आपको अरिहंत आप ले सकते हैं, ठीक है, अरिहंत ले सकते हैं आप हिस्ट्री के लिए, आपकी जो हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी के लिए लूसेंट आपकी आती है, भारत दर्पण, ये तीनों बुक्स सफिशेंट है आपकी आ, किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए, जो जो कि आपके HPSSC के एग्ज़ाम्स रहते हैं। इसी लेवल डिपेंड करता है, नॉलेज तो सब में सेल्फ सफिशेंट है। साथ में अगर आप किसी बड़े एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको एक चीज़ और फोकस करनी है कि सिक्स्थ टू ट्वेल्थ की आपको एनसीईआरटी कवर करनी है, यही रहता है आपका। सो, सबसे मेन चीज़ें क्या हैं कि आपको जो है ये सारी बुक्स आपने पढ़ ली, ठीक है, आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। प्रैक्टिस करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आपके पास एक ऑप्शन तो ये है कि आप लूसेंट की जनरल नॉलेज की जो आपकी ऑब्जेक्टिव बुक आती है, इसमें बहुत अच्छी बुक लगी है मुझे। इसमें आपके टॉपिक वाइज, जैसे आपका first topic Indus valley civilization है, उसमें भी आपका हड़प्पा से रिलेटेड फर्स्ट कुछ One to twenty five question आपके हड़प्पा से रिलेटेड रहेंगे। फिर आपकी नेक्स्ट उसमें जो नेक्स्ट टॉपिक है आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन में ही नेक्स्ट टॉपिक है, वहाँ से आपके क्वेश्चंस रहेंगे। तो आपका टॉपिक वाइज आपका जो चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाती हैं। उन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करके आपको पता लग जाता है आपको कितनी सी चीज़ें समझ आई है, ठीक है। या तो आप ये ले, ले सकते हैं लूसेंट की जनरल नॉलेज की बुक। अगर आप ये नहीं लेना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हो, अगेन आप क्या करना है, जो आपके रिसेंटली जितने भी एग्जाम्स हो रहे हैं आपको डेली वो एग्ज़ाम्स देखने हैं। मतलब आपको पता है हर संडे को एग्ज़ाम होता है, सैटरडे संडे को एग्ज़ाम होता है, मतलब आपका सेकंड सैटरडे एंड संडे को एग्ज़ाम होगा आपका। तो आपको सिर्फ क्या करना है, उस दिन एक हैबिट बना देनी है कि उस दिन का क्वेश्चन पेपर आपने अरेंज करना है एंड आपने उसमें जो आपसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है, ठीक है। That will be a great help. उस, उसके लिए आपको किसी बुक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अगर आप सिर्फ HPSSC के एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं, मैं सिर्फ उसके लिए ही आपको ये रिकमेंड कर रही हूँ। अब बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, दैट इज़ योर जनरल, मतलब अब बात करेंगे नेक्स्ट बुक की। क्वेश्चन ही रहता है हमेशा, ठीक है, दिमाग में। तो लूसेंट की आपकी जनरल साइंस की बुक सेल्फ सफिशेंट है आपके किसी भी एग्ज़ाम के लिए। वैसे तो आपके अरिहंत में जनरल नॉलेज की बुक में अरिहंत में भी दिया होता है आपका जो साइंस वाला पार्ट, वहाँ से भी बहुत क्वेश्चंस बनते हैं, वो भी इनफ है। बट ये स्पेशल बुक है, पूरी साइंस पे बेस्ड है, तो आप इसमें देख सकते हैं। इसमें आपके कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं आपके, ठीक है। इसमें कंप्यूटर पार्ट भी दिया गया है आपकी जनरल साइंस की, तो यहाँ से आप इसको पढ़ेंगे तो तब भी आप बहुत अच्छे से वो कर सकते हैं, क्वालिफाई कर सकते हैं अपना एग्ज़ाम। साथ में आपको क्या करना है, ये तो आपने कर लिया कि आपने आ, कोई भी थ्योरी पढ़ ली, साथ में आपको प्रैक्टिस करने के लिए क्या करना है, सो, आपको क्या करना है, आपने कोई भी थ्योरी पढ़ ली उसके बाद आपको सिर्फ उसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं। सो क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए आप कोई बुक लेना चाहते हैं आप वो भी कर सकते हैं। अगर आप बुक नहीं लेना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, सिर्फ जो मैंने आपको एक बेस्ट सोल्यूशन दिया है कि हर वीक जो एग्ज़ाम हो रहा है उसका वो क्वेश्चन पेपर सॉल्व कीजिए, आपको जनरल जीके का पार्ट सॉल्व कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी उससे, ठीक है। सो आपका जनरल साइंस का पार्ट भी क्लियर हो गया है और आपको यहाँ पर चैनल पे भी यहाँ से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेगी आपके जनरल साइंस से रिलेटेड आपके। देन हम हर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, हर वीक हम ये सॉल्व करते हैं क्वेश्चन पेपर्स भी, ठीक है। एंड हम जो है हिमाचल जीके की भी सीरीज़ चल रही है, वहाँ पे भी आप वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं इंग्लिश के लिए। इंग्लिश के लिए या तो आप ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश की बुक आती है एस चंद की, आप वो लीजिए, ले लीजिए, वो थोड़ी कॉस्टली है। अगर आप वो नहीं लेना चाहते हैं तो उससे भी ज़्यादा सस्ती बुक है आपकी ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश की अरिहंत की बुक, ये भी अच्छी बुक है, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं आपके बैंकिंग पीओ क्लर्क के लिए ये बहुत ज़्यादा हेल्प है, हेल्पफुल बुक है, तो आप इसको भी ले सकते हैं अपने जनरल इंग्लिश के लिए, ठीक है।
नेक्स्ट हिंदी के लिए आप सामान्य हिंदी ले सकते हैं, या तो फिर आप इसमें देख सकते हो, आप इसमें क्वेश्चंस भी है आपके, ठीक है। अगर आप ये नहीं लेना चाहते हो तो आपके पास, अगर आपने क्वेश्चंस नहीं सिर्फ ग्रामर ही पढ़ना है तो आपके पास टेंथ का ग्रामर हिंदी का वो सेल्फ सफिशेंट है, वहीं से आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सो ये था आपका इसका। फिर आप बात आती है एक और बात कर लेते हैं करंट अफेयर्स की। करंट अफेयर्स के लिए या तो आप जो डेली न्यूज़ अपडेट जो है आप उसको राइट डाउन करके रहिए, वो भी एक डेली आप देखते रहिए, न्यूज़पेपर डेली पढ़ते रहिए, साथ में उसको कहीं लिखते रहिए, ठीक है। इंपॉर्टेंट जो भी डेट डेट वाइज आप मेंशन करते रहिए, एक डायरी बना लीजिए उसके लिए, या आपकी जो प्रतियोगिता दर्पण आती है आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, महासागर आती है आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप करंट अफेयर्स के लिए ये सब कुछ कर सकते हैं। साथ में आपका क्या रह जाता है, ठीक है, उसके बाद एक और बुक है, साथ में आपकी जो एक और बुक है वो ये बुक है आपकी जो कंपटीशन एज सीरीज़ है। आप, मुझे ये बुक बहुत अच्छी लगती है। आप देख सकते हैं आप किस एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। इसमें आपके फर्स्ट पार्ट में आपके जो अच्छे एग्ज़ाम्स है, मतलब हम बोल सकते हैं हाई लेवल एग्ज़ाम्स है, उसकी फर्स्ट पार्ट में उनके क्वेश्चन पेपर डिस्कस किए गए हैं, एंड आपके सेकंड पार्ट में जो आपके HPSSC के एग्ज़ाम्स रहते हैं उनको डिस्कस किया गया है। सो आप देख सकते हैं इसमें आपके सॉल्व पेपर, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस इस बुक की यही है कि इसमें आपको सारे सॉल्व पेपर्स मिल जाएंगे जो अभी तक हुए हैं। सो आप देख सकते हैं टू थाउजेंड फाइव से लेके टू थाउजेंड ट्वेंटी तक के इसमें आपको सारे क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, ठीक है। इसमें आपको और क्या-क्या मिल सकता है आपके इसमें एग्जामिनेशन की स्कीम, फिर एचपी के क्वेश्चंस फर्स्ट एंड लास्ट भी इसमें मिल जाता है, ठीक है। सॉल्व सैम्पल पेपर्स भी है आपके, और करंट से रिलेटेड भी क्वेश्चंस इसमें डाले गए हैं। सो ये बुक भी हिमाचल के आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशंस कर रहे हो तो आपके पास ये बुक होनी ज़रूरी है, ठीक है। आप इस बुक को ले लीजिए क्योंकि इसमें आपके पास अब आप जैसे हम वही बोल रहे थे कि मैंने आपको अभी तक बोला कि आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को देखते रहना है, या जो क्वेश्चन पेपर डेली हो रहे हैं उनको आपको देखते रहना है। तो उस अगर आपके पास पिछले सोलह साल का डेटा नहीं है तो आप इस बुक को ले सकते हैं। आप ये सोच रहे हो कहाँ से अरेंज करना है, आप कैसे अरेंज करनी है वो सारी, तो आप इस बुक को ले सकते हैं। ये बहुत अच्छी बुक है, ठीक है। और आपको सिर्फ यहाँ पर ये चेक करना है कि आपको ये चेक करना है कि आप किस एग्ज़ाम के लिए इस बुक को प्रेफर कर रहे हो। जैसे आपकी क्लर्क ग्रेड का अलग से आती है एक बुक, ठीक है, इसकी कॉम्पिटिटिव कंपटीशन एज सीरीज़ की।
सो, मेरे हिसाब से ये बुक्स बेस्ट है आपके HPSSC के लिए। सो, अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगती हैं तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, बाकी इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में आपको ये जो बुक्स है आपको साथ में इसके साथ क्या करना है, हार्ड वर्क करना है, एक प्रॉपर प्लान बनाना है, ठीक है, कि कैसे आपको किस एग्ज़ाम को कैसे क्वालिफाई करना है, ठीक है। किसी भी एग्ज़ाम के लिए तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। आपका सिलेबस, आपने सिलेबस चेकआउट कर लिया है, बुक लेने से पहले आपको यही चेक करना है कि आप जिस एग्ज़ाम के लिए बुक ले रहे हो उसमें वो चीज़ें स्पेसिफिक है कि नहीं है। ये सिर्फ जो मैं लास्ट में आपको बता रही हूँ, ये सिर्फ जो एग्ज़ाम स्पेसिफिक बुक्स है, जिसको जैसे आप हिमाचल जी के हैं, हिमाचल दर्पण है आपकी, या फिर आपका जो वंडरलैंड है या आपकी जोगता एकेडमी की है, ये कोई स्पेसिफिक बुक नहीं है किसी पर्टिकुलर एग्ज़ाम के लिए। बट हाँ, जैसे हम कोई बुक लेते हैं, जैसे स्वर्ण पब्लिकेशन की हमने कोई भी बुक ली, तो उसमें आपको ये देखना है कि आपका जो सिलेबस है वो उस बुक के साथ मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कुछ टॉपिक्स छूटे हैं तो वो आपको कहाँ से कवर करने हैं। सिलेबस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। फिर आपको पैटर्न आपको पता होना चाहिए कि पैटर्न कैसे आ रहा है, तो उसके लिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स देखने हैं। फिर आपका कंटेंट, ठीक है, तो आपने कंटेंट कहाँ से गैदर करना है, तो आपकी बुक्स जो रहती हैं या आप कोई कोचिंग ले रहे हैं वो सारा कंटेंट में आ जाएगा, ठीक है। सो ये एक पूरी प्लान रहता है किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने का। सो दैट्स ऑल, ये थी आपकी, मुझे मेरे हिसाब से ये बुक्स बेस्ट है आपके HPSSC के एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई करने के लिए। So that's all, thank you so much.